Happy birthday to you.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आज पैदा हुए लोगों के इस खास कार्यक्रम Happy Birthday में। मैं हूं आपके साथ आपका एस्ट्रो फ्रेंड। आज दिनांक 10 मार्च को अगर आप पैदा हुए हैं तो पहले ग्रहों की चर्चा कर लेते हैं और जन्मदिन की शुभकामनाएं तो हमने दे ही दिया है। 10 मार्च को अगर आपका शादी का सालगिरह है तो भी आपको बहुत सारी शुभकामनाएं और बधाइयाँ। सूर्योदय कुंभ लग्न में हुआ आज वर्षफल में, तो बुध द्वितीय भाव में नीच के थे। अच्छा, चंद्रमा मंगल एक साथ mesh में आ गए, राहु kark में, बृहस्पति vrishchik में, शनि dhanu राशि में, शुक्र makar में केतु के साथ। अश्विनी नक्षत्र का प्रथम चरण है जो कि केतु का नक्षत्र है। तो आज जब सूर्योदय हुआ तो केतु की महादशा थी और इसी महादशा में पूरा वर्ष आपका बीतने वाला है। तो सबसे पहले बताते हैं दिनांक 10 मार्च को पैदा हुए लोगों की शिक्षा के बारे में। शिक्षा की स्थिति आज बहुत अच्छी दिखाई दे रही है वर्षफल में। अगर कोई ऐसी शिक्षा आप ले रहे थे जो टेक्निकल था तो उसमें आपको बहुत सफलता मिलेगी। शिक्षा के लिए मई और जून का महीना बहुत अद्भुत रहेगा, विलक्षण रहेगा। इन्हीं महीनों में आपकी उन्नति लगभग निर्धारित है। meen राशि अगर आपकी है तो शिक्षा आपकी बहुत अच्छी रहेगी अकाउंट्स में। दिनांक 10 मार्च को पैदा हुए लोगों का व्यापार, व्यापार की स्थिति कुछ डामाडोल हो सकती है। बड़े प्रोजेक्ट टाल दीजिएगा। निवेश जुलाई के बाद विचार करिएगा। एक बार कुंडली दिखा लीजिए। साझा अगस्त सितंबर में टूट सकता है। कोई आपको चीट कर सकता है अक्टूबर नवंबर में। सावधानी ज़्यादा रखने की आवश्यकता है। इस वर्ष बिजनेस बहुत अच्छा नहीं दिखाई देता है। <coughs> प्राइवेट सेक्टर, नई नौकरी की संभावनाएं बहुत कम दिखाई दे रही हैं। 3-4 महीना खाली रह सकते हैं। मई से लेकर सितंबर तक का समय बिल्कुल भी अनुकूल नहीं है। कुछ आप पर लांछन लग सकता है, लिटिगेशन लग सकता है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए संघर्ष की स्थिति बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। सरकारी क्षेत्र, सरकारी क्षेत्र में कुछ विशेष समस्या नहीं है। हो सकता है कि सरकारी क्षेत्र वालों के लिए स्वतः कुछ बड़ा हो जाए अपने आप गवर्नमेंट सेक्टर में। अगर आपकी राशि mesh है singh है, vrishchik है, dhanu है, मतलब अग्नि तत्व की हैं। तो सरकारी क्षेत्र वालों के लिए विशेष लाभ है। प्रमोशन या नई नौकरी, दोनों स्थितियां अद्भुत हैं। दोनों स्थितियों में आप कुछ बड़ा कर रहे हैं, अच्छा कर रहे हैं। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए सितंबर अक्टूबर में कुछ नया और बड़ा निवेश करने की भी संभावना है। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए स्वतः में ही कुछ बड़ा करने का योग बनेगा। दाम्पत्य जीवन टेंशन नहीं है। महीना मई, महीना अगस्त, महीना नवंबर, पत्नी और पति में सेपरेशन की संभावना रहेगी। इन महीनों में जितना हो सके अपनी वाणी पर अंकुश रखें, एक दूसरे को समझने का प्रयास करें, मिलते हुए दुख को भोग मानकर सह जाएं तो रिश्ता टिक सकता है, अदरवाइज सेपरेशन तय है। Love life, Love life में किसी अन्य का प्रवेश बहुत मुश्किल लग रहा है। एक दूसरे के प्रति शक बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से रिश्ता टूट सकता है। टूटने का समय मई में हो सकता है या फिर जुलाई में हो सकता है। लास्ट दिसंबर 2019 में भी ब्रेकअप की संभावनाएं लव लाइफ में बन रही हैं। स्वास्थ्य, स्वास्थ्य में डामाडोल स्थिति तो है, लेकिन फिर भी स्वास्थ्य को अच्छा करने का मौका मिलेगा और स्वास्थ्य आप अच्छा कर भी सकते हैं। आपके स्वास्थ्य में शुभता अपने आप आएगी। दवाओं को पंक्चुअलिटी के साथ नियमित रूप से सेवन करें। नंबर एक, कुछ बड़ी बीमारियां जो हैं उनके लिए योगा प्राणायाम अपनाइएगा। एलोपैथिक आपको सूट नहीं करेगा। शुक्र भी पीड़ित है, बृहस्पति भी पीड़ित है, जो आपका बन रहा है ये कुंभ लग्न, इन स्थितियों में तो ऐसे काम नहीं चल पाएगा। लीवर से संबंधित प्रॉब्लम अचानक से बढ़ सकती है। उपाय अब हम आपको बताते हैं। उपाय के तौर पर तीन मंगलवार कहीं लगातार अन्न और जल का दान करें, और अगर आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो तीन केला और एक तुलसी का पौधा किसी पब्लिक प्लेस पे लगा दीजिएगा। बस इतना सा करिए, आपको स्वतः आनंद आ जाएगा, लाभ आपका बना रहेगा। दिनांक 11 से 21-22 तक आप हमसे मार्च में होली तक मिल सकते हैं गाजियाबाद। उसके बाद तीन दिन के लिए हम बनारस रहेंगे, तेईस, चौबीस, पच्चीस। <clears throat> Banaras में अगर आप हमसे मिलना चाहते हैं तो हम आपका स्वागत करते हैं, आप आएँ और मुलाकात करें। कुंडली दिखाने के लिए या कल्चर वैली, मैं आऊँगा वैसे कल्चर वैली के लिए, क्योंकि लगभग दस शाखाएं बनारस में आरंभ होने जा रही हैं। Thank you so much, प्यार बनाए रखिएगा। नमस्कार, जय श्री राधे।
के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।